तो Sukhdi बनाने के लिए हमने यहाँ पे डेढ़ cup जितना गुड़ ले लिया है। गुड़ को हमने बारीक काट दिया है। गुड़ जितना बारीक होगा उतना ही जल्दी आप इसे Sukhdi के अंदर मिक्स कर पाएंगे। साथ ही हमने ले लिया है डेढ़ cup जितना Ghee और हमने लिया है तीन cup जितना बारीक गेहूं का आटा। परफेक्ट Sukhdi बनाने के लिए ये ना बहुत ही ज़रूरी है कि जितना आप गुड़ लेते हैं उतना ही आपको Ghee लेना है और उससे डबल क्वांटिटी में हम आटा लेंगे। जिस प्लेट पे हमें Sukhdi को लास्ट में स्प्रेड करना है उस प्लेट को हम अभी से Ghee लगाकर रेडी कर देंगे ताकि लास्ट में निकालते वक्त Sukhdi उसके ऊपर चिपक ना जाए। इस डिश को आप इसी तरह पहले रेडी कर दीजिए क्योंकि मिक्सचर जो है उसे हमें गर्म ही इसके ऊपर स्प्रेड करना पड़ेगा। अगर मिक्सचर थोड़ा भी ठंडा हो जाता है तो उसके अंदर फिर स्प्रेड करते टाइम क्रैक्स आएंगी। अब हम कढ़ाई में सारा ही Ghee निकाल कर उसे गर्म करने के लिए रख देंगे। इसे हम धीमी आंच पर गर्म होने देंगे। हमें तब तक वेट करना है जब तक Ghee अच्छे से पिघल नहीं जाता। Ghee जैसे ही पिघल जाता है हम इसके अंदर हमारा जो गेहूं का आटा है उसे इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। सारा ही आटा जब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे उसके बाद हम इसे अच्छे से Ghee के साथ मिला लेंगे। इस तरह से मिलाना है कि कोई भी लम्स ना रहे इसके अंदर और इसकी कंसिस्टेंसी ना ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए ना ही ज़्यादा गाढ़ी। मैंने जब आटा मिक्स किया तो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी लग रही थी तो मैंने ऊपर से थोड़ा और Ghee ऐड किया है। वैसे ही अगर आपको ऐसी कंसिस्टेंसी नहीं मिलती है तो आप भी थोड़ा सा Ghee ऊपर से अलग से ऐड कर सकते हैं। बस ये एक बार ध्यान से देख लीजिए कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए और आपकी Sukhdi एकदम परफेक्ट निकल के आएगी क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है। एक बार आपने आटा मिक्स कर दिया इसके अंदर, उसके बाद आपको कंटिन्यूअसली इसको चलाते रहना है, बिल्कुल भी आपको ब्रेक नहीं लेना है क्योंकि अगर आप ब्रेक लेंगे तो नीचे से जो आटा है वो सारा चिपक जाएगा। जैसे आप मिक्स करते जाएंगे तो आटा थोड़ा हल्का होता जाएगा, आटे का कलर भी थोड़ा चेंज होगा और उसके अंदर से बहुत ही अच्छी सी महक आने लगेगी। आठ से दस मिनट इसको कंटिन्यूअसली चलाने के बाद आप देखोगे कि आटे का कलर थोड़ा सा डार्क हो गया है। इस पॉइंट पर हमें गैस का फ्लेम जो है उसे बंद कर देना है। गैस की फ्लेम बंद करने के बाद ही हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके गुड़ ऐड करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम ऑन रख के गुड़ कभी भी ऐड ना करें, नहीं तो Sukhdi बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, ना ही सॉफ्ट बनेगी ना ही क्रिस्प बनेगी। बहुत ही चूई सी बनती है जो दांत में चिपकने लगती है। और जैसे आप देख पा रहे हो कि हम जैसे गुड़ ऐड करते जाएंगे और उसे मिक्स करते जाएंगे तो हमारा मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा होता जाएगा। हमें कंटिन्यूअसली इसे मिक्स करते रहना है कम से कम दो से तीन मिनट तक, ताकि हमारा गुड़ पिघल कर मिक्सचर में इवनली स्प्रेड हो जाए। इस पॉइंट पर आप इसके अंदर इलायची भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको इलायची पसंद है तो।
इसे हम दो तीन मिनट से ज़्यादा देर तक मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि अगर मिक्सचर ठंडा हो गया तो वो टूटने लग जाएगा। इसके अंदर से घी थोड़ा थोड़ा रिलीज़ होने लग गया है और इसने पैन की साइड्स पे चिपकना छोड़ दिया है। तो अब हम इस मिक्सचर को हमारी प्लेट के ऊपर निकाल लेंगे। अगर आपको पतली Sukhdi पसंद है तो आप मिक्सचर थोड़ा निकाल कर उससे पूरे प्लेट पे स्प्रेड कर दीजिए। अगर आपको थोड़ी मोटी पसंद है तो आप मिक्सचर थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं। आपको ऐसी फ्लैट कटोरी ले लेनी है और उसकी मदद से मिक्सचर को थाली पे अच्छे से स्प्रेड कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मिक्सचर को इस तरह से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए पूरी थाली पे स्प्रेड कर देना है। और हमारी Sukhdi बस ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर घी की कितनी बढ़िया शाइन दिख रही है। और जब आप इसे स्प्रेड कर रहे हो तो ट्राई करिए कि इसके अंदर क्रैक्स हो सके उतनी कम आए। Sukhdi जब गर्म हो तभी आप इसके पीसेस कर ले, क्योंकि ठंडा होने के बाद आप इसके पीसेस नहीं कर पाएंगे। हमने जितनी क्वांटिटीज़ ली थी उससे दो बड़ी प्लेट Sukhdi बनी है। अगर आपको ये टेस्टी और हेल्दी Sukhdi की रेसिपी जो कि घर के शुद्ध घी, गुड़ और गेहूं के आटे से बनी है वो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करें। होप कि आप सबको ये रेसिपी पसंद आई हो। बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं your kitchen guide के नेक्स्ट वीडियो में।